computer सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। आज के इस वीडियो में मैं आपको BACKSPACE और delete कीज़ में क्या डिफरेंस है ये बताऊंगा। तो सबसे पहले चलिए जान लेते हैं backspace key का यूज़ हम किस लिए करते हैं और इसका यूज़ क्या है। तो यहाँ पे देखो एम एस वर्ड में मैंने एक पैराग्राफ लिख रखा है। अगर हम अपने कर्सर को यहाँ पे रखें, ठीक है, और अभी मैं backspace key प्रेस कर रहा हूँ, तो BACKSPACE क्या करता है, कर्सर के लेफ्ट साइड के एलिमेंट को यानी Content को हटाता है। तो देखो कर्सर के लेफ्ट साइड में जितने भी Content लिखे हुए थे वो सभी डिलीट हो रहे। तो अभी मैं backspace key प्रेस कर रहा हूँ तब ऐसा हो रहा। लेकिन अगर हम अपने कर्सर को यहाँ पे रखें, जैसे यहाँ पे मैंने रखा, ठीक है, और अभी मैं क्या प्रेस करूँगा, अभी मैं delete key प्रेस करूँगा। तो delete key क्या करता है, कर्सर के राइट साइड के Content को डिलीट करता है। तभी देखो ये कर्सर के राइट साइड यानी पीछे वाले Content को ये डिलीट कर रहा है। लेकिन अगर यहीं पे अभी मैं BACKSPACE प्रेस करूँगा ना, ये क्या करेगा, कर्सर के आगे साइड के एलिमेंट को डिलीट करेगा यानी लेफ्ट साइड के। तो BACKSPACE क्या करता है, लेफ्ट साइड के एलिमेंट को डिलीट करता है। delete key क्या करता है, राइट साइड के एलिमेंट को यानी Content को डिलीट करता है। इस काम को आप अपने नोटपैड में भी कर सकते हैं। जैसे अभी मैं BACKSPACE प्रेस करूंगा, कहीं पे भी करेंगे सेम यूज़ है। BACKSPACE प्रेस करने से देखो एलिमेंट्स वाला वर्ड अभी हट रहा है, उसके बाद अभी थीम हटेगा, ठीक है। लेकिन अगर अभी Delete प्रेस करूंगा ना, देखना ऑन the page हटेगा, ये देखो, ठीक है। तो ये डिफरेंस है दोनों में, लेकिन दोनों में सिमिलैरिटी क्या है, अगर मैं इसको सेलेक्ट करूं और delete key प्रेस करूं तो देखो ये डिलीट हो गया। और अगर मैं फिर से इतना Content सेलेक्ट करूं और BACKSPACE प्रेस करूंगा, फिर से देखो डिलीट हो गया। तो ये दोनों में सिमिलैरिटी है। तो ये हो गया use BACKSPACE और delete कीज़ का। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।